ASSALAM_U_ALAIKUM My Viewer's, मैं हूं Farzana Cooks and Bakes से और आज एक नई शानदार सी रेसिपी लेके बहुत इजी झटपट मिनटों में तैयार करेंगे। मज़ेदार बहुत है और ये हर घर में खाई जा सकती है। इसे आप लंच बनाएं, आप इससे ब्रेकफास्ट बनाएं या आप डिनर बनाएं, जैसे भी बनाएं, जिस टाइम भी बनाएं, ये हर वक्त हर खाने के साथ बहुत ही शानदार बनती है। तो हम बनाने जा रहे हैं आज आलू और अंडे से बहुत ही शानदार सी भुजिया या सालन कहें। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे 500 ग्राम आलू थे जिनको छील लिया है और काट लिया है और बाकी वेजिटेबल हैं, अंडे हैं, तो ये साथ साथ ऐड करते जाएंगे, आपको बताते जाएंगे। तो थोड़ा सा घी डाला है तकरीबन आधा कप और इसमें प्याज डाल दी है बड़े साइज़ की और छोटा छोटा बारीक कटिंग करके हमने इसमें लहसुन डाल दिया है। ये हरा लहसुन था, तकरीबन 3 से 4 पोथियां थी, वो मैंने इसमें कटिंग करके डाल दी हैं। और प्याज जो था एक बड़े साइज़ का था, वो भी फाइन चॉप किया है। यहाँ पे हरी मिर्चें हैं 2 अदद और टमाटर थे 2 अदद बारीक चॉप किए हुए, ये भी इसमें ऐड कर दिए हैं। और यहाँ पे इनको अच्छी तरह से करेंगे मिक्स और करेंगे भुनाई। थोड़ा भुनने के बाद हमने डाल देनी है इसमें लाल मिर्चें, जो कि डालनी है हमने 1 टीस्पून भर के। और नमक जाएगा इसमें वो भी 1 टीस्पून। हल्दी डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून और इसकी करेंगे मिक्सिंग अच्छी तरह से, इसकी भुनाई करेंगे। बहुत ही शानदार सा इसका कलर आ रहा है, बहुत ही शानदार खुशबू आ रही है। तो बहुत इजी झटपट इसे हमने तैयार कर लेना है। इसकी भुनाई हो चुकी है और अब इसमें डाल दिए हैं आलू जो कि थे 500 ग्राम। इनको बारीक चॉप कर लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं, एक नॉर्मल साइज़ है। तो इसी तरह के हमने ये कटिंग करके इसमें मिक्स कर दिए हैं और इनको मज़ीद और पकाएंगे थोड़ा सा। कलर बहुत ही खूबसूरत आ रहा है और ये बहुत ही शानदार से खाने में मज़ेदार लगते हैं। तो इसमें आधा कप पानी ऐड कर दिया है और आलू गलने के लिए इनको छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए। तो आलू तकरीबन गल चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे अंडे 3 अदद और इस तरह सारे एक एक करके हमने गैप दे के थोड़ा डालने हैं। इस तरह से ये देखिए थोड़ा अलग-अलग डाल दिए हैं मैंने। और अब इसको हमने हिलाना नहीं है, इसकी यही एक खूबी है कि हमने इनको हिलाना नहीं है। थोड़ी देर ये पक जाएंगे, पकने के बाद फिर हम इन्हें मिक्स करेंगे। अगर हम फ़ौरन से इनको मिक्स कर दें तो ये एक घोटाला सा बन जाता है, ना तो हमें पता चलता है कि आलू किधर है और ना पता चलता है कि अंडे कहाँ हैं। तो इसलिए हमने इनको थोड़ी सी देर पकाना है। तो अब ये देखिए जी माशाल्लाह से हमने जो अंडे डाले हैं वो अलग-अलग हैं और हमें नज़र आ रहा है कि हमारा सालन बहुत ही शानदार सा तैयार हो चुका है। बस अब धनिया पे डालें, हरी मिर्चें डालें और इसे अच्छी तरह से गार्निश करें। और यहाँ पे देखें जी माशाल्लाह से हमारा जो सालन था बहुत ही शानदार तैयार हो चुका है। अंडा बहुत ही अलग से आपको नज़र आ रहा है और आलू जो है वो अलग है। मसाला इसका बहुत ही शानदार है, लुक बहुत शानदार है और जायका भी लाजवाब है। तो आपने इसे बिल्कुल भी मिस नहीं करना। बहुत इजी, बहुत सिंपल सी ये रेसिपी थी, आप घरों में बनने वाली है तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। इजाज़त दीजिए।